नमस्कार, Today Bihar News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रकाश सिंह। बिहार में कड़ाके की ठंड है, बावजूद इसके सूबे की सियासत गरमाई हुई है। इस बीच Tejashwi Yadav Ranchi पहुंचे हैं अपने पिता आरजेडी चीफ लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने। बिहार में सियासी बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रहा है। जनता दल यूनाइटेड ने कविता के माध्यम से Tejashwi Yadav पर निशाना साधा, क्योंकि Tejashwi Yadav कई दिनों से बिहार से बाहर थे। Jdu ने खिलाफ में मोर्चा खोल रखा है, लेकिन अब आरजेडी Tejashwi Yadav के साथ खड़ी हो गई है। Jdu के खिलाफ जमकर बयानबाजी चल रही है। साथ ही बिहार में सत्ता पक्ष और विपक्ष जिस तरीके से आपस में सियासी बयानबाजी कर रहे हैं, समझ में आ रहा है कि Tejashwi Yadav को लेकर बिहार में किस तरीके से कड़ाके की ठंड के बीच सियासत गरमाई हुई है। सबसे पहले Jdu के प्रवक्ता नीरज कुमार ने, फिर आरजेडी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने, लेकिन अब Bhai Virendra ने, आरजेडी के विधायक ने बड़ा हमला बोला है जनता दल यूनाइटेड पर। सबसे पहले मैं आपको सुनवाते हैं Bhai Virendra क्या कुछ कह रहे हैं।
नहीं, सवाल है कि जो आदमी क्राइम करता हो, करा रहा हो, और वो दूसरे पर केवल आरोप लगाने से नहीं होगा। आपकी सरकार है, आप क्राइम पर कंट्रोल कीजिए। और कौन आता है कौन जाता है, क्राइम पर कंट्रोल करना सरकार का काम है। और सरकार केवल यही सब बयान देकर जनता के साथ अन्याय कर रही है और बिहार में हर आदमी अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहा है।
राजद के नेताओं पर इस तरीके का आरोप लगाया जाना।
जो अपराधी रहता है दूसरे को अपराधी कहता ही है, इसलिए ये लोग अपराधी किस्म के लोग हैं जो देश को बेच रहा है, बिहार को बेच रहा है, गिरवी रख रहा है। ये लोगों को बस चले तो हिंदुस्तानियों को यहाँ से बाहर करके और केवल संघी को रहने देगा। इसलिए अपने आप भीतर झांके कौन अपराधी है, और अपराधियों के साथ फोटो इनका आता है। अपराधी सरकार में शामिल हो गए हैं लोग और अपराधी सरकार चला रही है, तो ये लोग अपराधी हैं कि दूसरे कोई तो नहीं अपराधी है। अपराधी ये लोग करवा रहे हैं, सफ़ेद पोश अपराध करा रहे हैं। शराब कौन बिकवा रहा है? सरकार के लोग बिकवा रहे हैं। सफ़ेद पोश रसूखदार लोग करवा रहे हैं, शराब बिक्री करवा रहे हैं। तो क्राइम कहाँ से शुरू होता है? सरकार के द्वारा पोसे गए सफ़ेद पोशों और रसूखदारों से होता है।
Jdu के नेता की तरफ से ये कहना कि लालू यादव ने बिहार की सियासत दो कमरे से स्टार्ट की थी और अब हजारों करोड़ के मालिक बन बैठे हैं, कम से कम बताए तो वो पैसा कहाँ से आया।
नहीं, नहीं, सवाल है कि ये सब सवाल कर कर केवल आदरणीय लालू प्रसाद यादव उनके परिवार को बदनाम किया जाता है, और ये अपने भीतर झांकने का काम करें और अपने नेताओं का सारा चीज़ निकालें तो पता चलेगा। और लालू यादव 1977 से एमएलए और एमपी और मिनिस्टर और मुख्यमंत्री रहे हैं, उनके परिवार में दो-दो मुख्यमंत्री रहे हैं, उप मुख्यमंत्री रहे हैं, रेल मंत्री रहे हैं।
तो ये लोग कहाँ हैं? और जो उनके पास कहीं कुछ नहीं है, अब तो मैं नाम नहीं गिनाना चाहता हूँ, वो अपने पार्टी के नेताओं का लिस्ट दे जो सृजन घोटाला करके कहाँ पैसा रखा, शौचालय घोटाला करके कहाँ पैसा रखा, एस्टिमेट घोटाला जो हो रहा उस वो पैसा कहाँ गया, आरसीपी टैक्स में जो पैसा वसूला जा रहा वो पैसा कहाँ गया। ये तो बताने का काम वो लोग करेंगे। केवल आरोप लगा देने से, आदरणीय लालू प्रसाद यादव पर आरोप लगा देने से जनता है अब जान रही है। और मैंडेट मिला था तेजस्वी प्रसाद यादव को मुख्यमंत्री बनाने के लिए, और जनता ऐसे ही नहीं वोट दे दी है। वो जानती है कि तेजस्वी प्रसाद यादव साफ सुथरे लोग हैं, नौजवान हैं और नौजवानों के प्रति उनकी सोच अच्छी है, इसलिए उन्होंने इनको इनको वोट दिया। जिसको वोट नहीं मिला वही अक्कर बक्कर बोलते रहता है।
तो Bhai Virendra किस तरीके से Jdu के उस कविता का जवाब दे रहे थे, आपने सुना। बिहार में Tejashwi Yadav को लेकर सुबह से ही सियासत गरमाई हुई है। Tejashwi Yadav अपने पिता से मुलाकात करने रांची पहुंचे हैं। इस खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। आप Today Bihar News के साथ बने रहे। यूट्यूब पर अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो Today Bihar News को सब्सक्राइब कर लें। अगर फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो Today Bihar News के पेज को लाइक जरूर कर लें। धन्यवाद।